Dear Students, मैं डॉक्टर दिप्तिश रिवास्तो, Associate Professor Government Humor College, भीका नेर. आज आप लोगों को इंसेट्स की Integument के बारे में बताऊंगे. हम इंसेट्स की Integument या क्यूटिकल की Physical Properties देखते हैं. क्यूटिकल हाड्नेस, स्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी. क्यूटिकल की सबसे इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टी हैं, उसकी हाड्नेस, उसकी स्रेंथ या फ्लेक्सिबिलिटी. 2. हार्द, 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 हार्द is due to the amount of sclerotization or tanning of the proteins that takes place. This involves cross-linking of the proteins, a process often called tanning or sclerotization, mainly occurs in the exoclutic. 2. हार्द, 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 क्यूटिकल में present proteins की sclerotization या उसके tanning के कारण होती है. टैनिंग में proteins की cross-linking होने से क्यूटिकल में हार्द आती है. क्यूटिकल में हार्निस के आने की क्रिया को टैनिंग या स्क्लिरोटाइजेशन खहते हैं यह मुख्यता एक्जो क्यूटिकल में होती है स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ is due to the presence of काइटिन in the endocutical क्यूटिकल का दूसरा मुख्य गुण है उसकी स्ट्रेंथ क्यूटिकल की स्ट्रेंथ उसमें उपस्थित काइटिन के कारण होती है यह काइटिन मुख्यता क्यूटिकल के endocutical वाले भाग में present होता है जस्ट्रेंथ Is due to less proteins конlining and is usually due to more endocutical being present than x β गुण्कॺ वाले लग में इन मैनी सॉफ्ट लार्विल, फ्लेक्सिबिलिटी, प्रोटीन्स के कम होने के कारण, वो कम स्क्लिरोटाइज्ड होते हैं और इसके कारण से हार्डनेस की जगे फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, यह एंडोक्योटिकल में अधिक होती है, क्योंकि कम प्रोटीन्स एंडोक्योटिकल में होते हैं, जबकि प्रोटीन्स की ज़्यादा संख्या एग्जोक्योटिकल में होती है, इसके लावा कुछ मुख्य प्रोटीन्स जैसे की रैजिलिन स्किन को फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करते हैं कई सॉफ्ट लार्वी में फ्लेक्सिबिलिटी देखी जा सकती है जैसा की हमने अभी पड़ा स्क्लिरोटाइजेशन क्या है यह स्क्लिरोटाइजेशन इस क्रिया में क्या होता है CUTICULAR SCLEAROTIZATION also known as TANNING stabilizes the protein matrix to the cuticle to make it stiffer and harder, more insoluble and more resistant to degradation The process gives the integument greater strength for muscle attachment and locomotion and provides stability against hydrolytic enzymes produced by potential pathogens such as fungi. Cuticle Sclerotization को tanning भी खहते हैं, यह क्यूटिकल के protein matrix को stabilize करता है, जिसके कारण cuticle अधिक stiffer और harder हो जाती है, अधिक insoluble हो जाती है, तथा और अधिक resistant हो जाती है, यानि प्रतिरोधी हो जाती है. इस प्रोसेस के कारण या इस क्रिया के कारण, इंटेग्यूमेंट, मसल अटेच्मेंट और लोको मोशन के कारण, लोको मोशन के लिए अधिक strength वाली हो जाती है, और हाइड्रोलैटिक एंजाइम्स के प्रति अधिक stable या स्थाई हो जाती है, ये एंजाइम्स जो की फंजाई जैसे potential pathogen से उत्पन होते हैं, और इनके कारण, इंसेट की इंटेग्यूमेंट पर इनका प्रभाव नहीं पड़ता, अगर क्यूटिकल हाड होगी, तो हाइड्रोलैटिक एंजाइम्स का प्रभाव इन पर नहीं पड़ेगा, और इंसेक्स अपने pathogen से बचे रहेंगे, इप्रोसेस ऑफ स्क्लिरोटाइजेशन, क्रॉस लिंक्स दी फंक्शनल ग्रॉप्स ऑफ क्यूटिक्यूलर प्रोटीन्स वेन दे रियक्ट विद की नोन्स, स्क्लिरोटाइजेशन की क्रिया में प्रोटीन्स के फंक्शनल ग्रॉप्स लिंक्स हो जाते हैं और यह क्रिया तब होती है जब वो किनोन से रियक्ट करते हैं, During sclerotization, the epidermal cells secret several agents into the cuticle, where they are transformed into more reactive compounds that are able to link the proteins. Sclerotin Sclerotin क्या है? Sclerotin, a dark brown biological pigment formed by an enzyme, catalyzed tanning of protein. Sclerotin is found in the cuticle and egg cases of insects, the body shell, carapace of certain crustaceans and the bristles of terrestrial and marine worms. Sclerotin not only darkens the cuticle of insects, thus contributing to the shielding of injurious light rays, as does melanin, but also effects a distinct protective hardening of the cuticular protein. Sclerotin Sclerotin एक dark brown biological pigment है, जो की protein के tanning होने से जो के कारण से जो enzyme बनता है, उससे ये बनता है. Sclerotin के कारण से कारण से इंज्यूरियस लाइट रिस्क से ये अपना बचाव कर पाते हैं इसके कारण क्यूटिकल हार्ड हो जाती है और इस परकार एक रक्षात्मक लेयर या आवरण इंसेट के चारोर बन जाता है Kytin keया है kytin is a modified polysaccharide that contains nitrogen it is synthesized from units of N-acetyl-D-glucozamine these units form covalent linkages therefore chitin may be described as cellulose with one hydroxyl group on each menommer replaced with an acetyl amine group this allows for increased hydrogen bonding between adjacent polymers giving the chitin polymer matrix increased strength जैसा कि हमने अभी पड़ा कि insects की cuticle में chitin present होता है chitin एक modified polysaccharide है जिसमें nitrogen उपस्तित होती है और ये कई N-acetyl duoglucosamine की unit से या इकाईयों से बनता है ये इकाईया covalent bond द्वारा या covalent linkages द्वारा जूड़ी रहती है इसके कारण जो chitin polymer बनता है वो cuticle को या integument को strength प्रदान करता है cuticle की अगली property या अगला गुन है coloration and melanization insect colors are due to either pigments in the exocutical such as melanin and they are usually lacking in endocutical second physical structure of the cuticle to form diffraction gradients that diffract light in various ways this results in the irritants of the blue marfo butterflies and gold of beetles gold on monarch tyrosilis silver of the fritillaries and color of tiger beetles etc insect में रंग दो कारणों से होते हैं pigments की उपस्थिति के कारण तथा उसकी physical structure के कारण cuticle की exocutical जो पार्ट है उसमें pigments उपस्थित होते हैं जैसे की melanin इसके कारण insects different colors के दिखाई देते हैं melanin exocutical में उपस्थित होते हैं जबकि ये endocutical में नहीं होते हैं अधिकतर ये endocutical में नहीं होते हैं इसके लाबा cuticle की physical structure defraction या विवर्तन gradients बनाती हैं जिसके कारण से प्रकाश विवर्तित हो जाता है diffract हो जाता है जिसके और insects अलग-अलग रंगों के या अलग-अलग रंगों की आवालीवे दिखाई देते हैं जैसे की blue morpho butterflies में इंद दनुशी colors दिखाई देते हैं beetles में सुनहरी पन दिखाई देता है इसी तरह से monarch, chrysalis में भी gold color या सुनहरी fritillaries में silver तथा tiger beetle के color ये सब different insects के color के उधारण है cuticular or integumental modifications अभी तक हमने cuticle के different properties के बारे में पड़ा उससे पहले integument के part first वाले वीडियो में हमने integument की सरंचना देखी थी अब हम देख रहे हैं cuticular या integumental modifications cuticle or integument is modified into external outgrowths or internal invaginations cuticle or integument बाहरी outgrowths या आंतरिक invaginations के कारण रुपांतरित हो जाती है सबसे पहले cuticular outgrowths they are divided into cuticular appendages and cuticular processes depending on the presence or absence of membranous articulations cuticular outgrowths के कारण cuticular appendages cuticular process सबसे पहले cuticular appendages these are outgrowths of the cuticle or integument connected with it by means of membranous joints they arise from modified epidermal cells these are classified into CT and spurs these are cuticles cuticle तथा integument की outgrowths है जो की cuticle से membranous joints द्वारा connected रहते हैं यह epidermal से उत्पन होते हैं epidermal cells से उत्पन होते हैं यह दो प्रकार के होते हैं CT तथा spurs CT या इनको macro trichia भी खह सकते हैं commonly known as hairs and arise from a cup like alveolus or pit CT are hollow structures developed as extension of exocutical and are produced by a single enlarged hypodermal cell called trichogen cell articular membrane is usually produced by a second hypodermal cell called tormogen cell CT have role of taxonomic importance and vary with species to species CT या macro trichia या hairs ये एक up like alveolus या pit से arise होते हैं ये hollow structures हैं जो की exocutical के extensions के रूप में देवलप होते हैं तथा एक single enlarged hypodermal कोशिका या उसे cell से produced होते हैं इस कोशिका या इस cell को trichogen cell कहते हैं एक आर्टिकुलर membrane दूसरी hypodermal cell से produced होती है इस दूसरी hypodermal cell को tormogen cell कहते हैं CT की taxonomic importance है और ये CT की संख्या या उसकी सरंचना species to species vary करती है इस तरह से CT को देखकर species को भैचान सकते हैं second sperms occur on the legs of many insects and differ from CT in being multicellular in origin spurs कई insects की legs पर सित होते हैं ये CT से differ होते हैं क्योंकि ये origin में multicellular होते हैं CT या macrotrichea unicellular हैं जब कि spurs multicellular हैं second cuticular processes they have no membranous articulation they are of two types microtrichea or fixed hairs or actually these are minute hair like structures found on wings of macoptera and certain diptera cuticular process में सबसे पहले microtrichea या fixed hairs या likely ये छोटे hair like structures हैं जो की macoptera तथा कुछ diptera के wings पर पाए जाते हैं second spines outgrowth of the cuticle which are more or less thorn like in form spur or spines cuticular appendages or cuticular processes movable multicellular structures and thick wall ये cuticular appendages हैं या cuticular processes हैं ये movable होते हैं multicellular होते हैं तथा thick wall होते हैं next cuticular invagination अभी तक हमने cuticular outgrowth देखी अब हम देख रहे हैं cuticular invagination the body wall or cuticle of the body wall invaginate internally and grow into definite structures which are of two types cuticle या body wall अंदर की तरफ invaginate होती हैं और कुछ विशेश सरंचनाय बनाती हैं जो की दो प्रकार के होते हैं first apodip these are hollow invagination of the body wall and second apophysis these are solid invagination of body wall next cuticular glands cuticle में कुछ glands भी होती हैं जो की अलग-अलग insects में अलग-अलग परकार की होती हैं और कुछ अपने अलग-अलग परकार के स्त्रवन या सीक्रेशन स्त्रावित करती हैं सबसे पहले wax glands पाई जाती हैं the wax is found by worker bees which secret it from eight wax producing mirror glands on the inner sides of the sternides or the ventral shield or plate of each segment of the body on abdominal segments 4-7 honey bees में भी worker bees में wax formed होता है यह wax इनके abdominal segments 4-7 पर उपस्ते 5-8 wax प्रोडूजिंग mirror glands द्वारा secret होता है sizes of these wax glands depend on the age of the worker इन इन वेक्स glands का size या आका worker की age पर depend करता है and after many daily flights these glands gradually begin to atrophy और worker bees की daily flights के कई सारी daily flights के बाद यह glands धीरे धीरे खत्म हो जाती है The integument of the leg insect consists of an external layer of cuticle underlying which their is the syncytial hypodermis many of those cells are modified into leg glands which secret the resin of commerce wax glands के बाद leg glands leg glands leg insects में पाई जाती है जो की leg secret करती है यह leg glands के लेक इंसेट्स की cuticle की external layer जो उपस्टित होती है यह कई सारी कोशिकाओं की बनी होती है यह कोशिकाओं leg glands में मौडिफाइड हो जाती है और resin को secret करती है NEXT Dismond 2. Androconia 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 क्या है Androconia are the scent scales on the wings of adult male insects The androconia often form black areas on the four wings of male butterflies and moths The scales produce pheromones which are used to attract females. Females do not have androconia. Butterflies that have androconia include wall brown and the silver washed fritillary. Endoconia scent scales are which are adult male insects wings per upstit. अधिकतर endoconia male butterflies and moths of four wings per black areas are. यह scales phheromones produce करते हैं. जिसके कारण से यह female को attract करते हैं. female में endoconia नहीं पाए जाते हैं. wall brown तथा silver washed fritillary butterflies में endoconia पाए जाते हैं. यह देखिए, यहां पर हम silver washed fritillary देख रहे हैं. जिसमें इसकी photograph है. यहां पर four wing में endoconia दिखाई दे रहे हैं. यह चार black parallel strips के रूप में four wing में arranged हैं. इंसेक्ट की integument के कारण इंसेक्ट में जो मुखे गुण पाया जाता हैं वो है agdysis. Agdysis is a periodical process of shedding the old cuticle accompanied by the formation of new cuticle is known as malting or agdysis. Agdysis या malting क्या है यह old cuticle का cuticle का गिरने का shedding होने को agdysis कहते हैं यह क्रिया periodical या एक निशित अंत्राल के बाद होती है. इस क्रिया में old cuticle गिर जाती है उसकी जगे नई cuticle बनती है. तो पुरानी cuticle का गिरना एक निशित अंत्राल के बाद पुरानी cuticle का बनना तथा नई cuticle का बनना इस क्रिया को malting या agdysis कहते हैं. The cuticular parts discarded during malting is known as exuvia. Malting के दौरान जो cuticle का part discard किया जाता है या जो insect के शरीर से अलग हो जाता है उस part को exuvia कहते हैं. Malting occurs many times in an insect during the immature stages before attaining the adulthood. एक इंसेक्ट में malting कई बार होती है यह क्रिया इंसेक्ट के adult या वेस्क बनने से पूर्व उसकी immature या अविक्सित stages में होती है. The time interval between the two subsequent malting is called as stadium and the form assumed by the insect in any stadium is called as insta. दो subsequent malting के बीच का time interval stadium कहलाता है तथा किसी भी stadium में जो form insect की जो भी अवस्था बनती है उस अवस्था को insta कहते हैं. पूरी malting की क्रिया में क्या-क्या चरन आते हैं क्या-क्या steps involved हैं उनके बारे में अब हम देखते हैं. Steps in malting First, behavioral changes Larva stops feeding and become inactive जब malting होती है उस दोरान सबसे पहले larva भोजन ग्रहन करना बन कर देता है तथा inactive बन जाता है या लिश्क्रिये बन जाता है. Second, changes in epidermis In the epidermis cell size, its activity, protein content, and enzyme level increases. Epidermis की जो cells हैं उसमें उनका size, उनकी activity, protein content, और enzyme level increase हो जाता है, भर जाता है. Cell divides mitotically and increases the tension which results in losing the cells of cuticle. कोशिक हैं metotically divide होती हैं, काफी विभाजन के कारण tension increase हो जाती है, भर जाती है, क्योंकि कोशिकाओं की संख्या बढ़ रही है, लेकिन स्थान सीमित है या स्थान वही है, इसके कारण से cuticle पर एक दबाव भड़ जाता है, जिसके कारण से cuticle की कोशिकाओं तूटने लगती हैं और वो हटने लगती हैं. apolysis, detachment of cuticle from epidermis, epidermis से cuticle के हटने की क्रिया को apolysis कहते हैं. next, formation of subcuticular space cuticle और epidermis के मध्धे, subcuticular space बढने लगता हैं. next step, secretion of malting gel in the subcuticular space, which is rich with kaitinase and protease. subcuticular space में malting gel का secretion होता है, इस malting gel में kaitinase सथा protease enzyme प्रचूर मात्रा में होते हैं. next step, new epicutical formation, cuticulin layer is led over the epidermis, procutical formation, procutical is found below the epicutical, activation of malting gel, malting gel is converted into malting fluid rich in enzymes, this activates endocutical digestion, and absorption. malting gel, malting fluid में convert हो जाता है, जिसमें enzymes काफी प्रचूर मात्रा में होते हैं, यह endocutical digestion और उसके absorption को activate करते हैं. next, wax layer formation, wax threads of pore canal secret wax layer, cement layer formation, dermal gland secret cement layer, or tecto cuticle, malting, this involves two steps, first, rupturing of old cuticle, insect increases its body volume through intake of air or water, which enhances the blood flow to head and thorax. thereby the old cuticle ruptures along predetermined line of weakness known as agdacial line. insect अपने body volume को बढ़ाता है, और यह kriya air या water के intake के कारण या अंदर लेने के कारण से होती हैं, जिसके कारण, head or thorax में blood का flow बढ़ जाता है, और old cuticle line of weakness पर तूटने लगती है, यानि कि ऐसा साम जहां पर cuticle weak होती है, वहां से cuticle rupture हो जाती है, यह line of weakness, agdacial line कहलाती है. Next, removal of old cuticle, peristaltic movement of body and lubricant action of malting fluid helps in the removal of old cuticle. Body की peristaltic movement, क्रमा कुंचक, गती, तथा malting fluid के lubricant action के कारण, old cuticle का removal हो जाता है, या old cuticle हट जाती है, प्रतेक malting के दोरान, शरीर, legs, internal lining of foregut, hindgut and trachea की cuticle covering discarded की जाती है, During each malting, the cuticle coverings of body, legs, internal linings of foregut, hindgut and trachea are discarded. इस परकार, कई चर्णों से, मिलकर, या कई चर्णों द्वारा, malting की क्रिया पूर्ण होती है, malting की क्रिया में, कौन से hormones help करते हैं, या control करते हैं, control of malting, it is controlled by endocrine glands like prothoracic gland, which secret malting hormone. Malting की क्रिया, endocrine glands, जैसे की prothoracic glands द्वारा controlled होती है, ये prothoracic gland malting hormone को secret करती है. Endocrine glands are activated by prothoracicotropic hormones produced by neurosecretary cells of brain. Brain के neurosecretary cells, prothoracicotropic hormones secret करते हैं, ये hormones prothoracic gland को activate करते हैं, जिसके कारण से ये prothoracic gland malting hormone स्त्रवित करती हैं, और ये malting hormone, malting की क्रिया को control करता है. इसके लावा, और कौन से hormones हैं, जो की malting को नियंत्रत करते हैं, जे एच या juvenile hormone produced from corpora aleta of brain that helps the insects to be in immature stage. juvenile hormone, ये brain के corpora aleta द्वारा produced होता है, ये insects को immature अवस्था या अविक्सित अवस्था में बने रहने में मदद करता है. M-match या malting hormone, जैसा कि अभी हमने पढ़ा, ये prothoracic gland से produced होता है, और ये malting के process को induced करता है. Ecclosian hormone, released from neurosecretary cells in the brain that helps in the process of agdysis or ecclosion. Ecclosian hormone या ecclosion hormone ये hormone, ये hormone, brain की neurosecretary cells द्वारा released होता है, और ये agdysis या ecclosion की kriya को kriya में help करता है. Now, functions of body wall. It provides the structure, size and shape of insect body. It provides the water resistance or balance of insect. It protects the insect organs against physical harm. It provides the space for muscle attachment. It helps to prevent the entry of harmful microbes and chemicals. It serves as interface between insect and environment. It helps to maintain an ionic balance in insect body. It serves as the site of sensory input. तो इस प्रकार body wall के कई कारे हैं, जो की इंसेक्ट को एक अच्छा जीवन वेतित करने में मदद करते हैं. इसके कारें, इंसेक्ट की बॉड़ी की सरंचना, साइज और शेप बनी रहती हैं. इसके कारें ही, इंसेक्ट वाटर रेजिस्टेंस या बैलेंस मेंटेन रखते हैं. इंसेक्ट ओर्गंस की रक्षा होती हैं. इसके कारें, हार्मफुल माइक्रोब्स तथा केमिकल्स शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाते हैं. बॉड़ी वाल या इंटेग्वमेंट, इंसेक्ट और एंवर्मेंट के बीच में एक इंटर्फेस बनाता है. आइनिक बैलेंस को मेंटेन रखता है. इस तरह से बॉड़ी वाल के कई कारे हैं. तो आज हमने इंसेक्ट के इंटेग्वमेंट के बारे में पढ़ा, उसकी डिफ्रेंट प्रॉपर्टीज, उसमें किस तरह से स्क्लिरोटाइजेशन की क्रिया होती है, स्क्लिरोटाइजेशन के कारण क्या होता है, इसमें और एक्डाइसिस की क्रिया क्या होती है, बॉड़ी वाल या इंटेग्वमेंट के क्या कारे हैं, इन सब बातों के बारे में हमने पढ़ा, थेंक यू.